हेलो फ्रेंड्स, vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से हम लोग यहाँ पे मैथमेटिक्स की, की क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं KVS PRT के लिए। और KVS PRT के जो मैथमेटिक्स का जो सिलेबस है उसमें उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो 12 से 15 चैप्टर्स ऐसे हैं जो आपके पूछे जाएंगे। हालांकि उसमें बहुत सारा मटेरियल बहुत सारा है, ठीक है। तो कोशिश ये की जाएगी कि जनवरी के लास्ट तक, 31 जनवरी तक आपके जो भी जितने भी टॉपिक्स हैं उनको कंप्लीट करवा दिया जाएगा। क्योंकि जैसा कि जूनियर सुपर टेट की जो परीक्षा हुई थी उसमें भी मैंने सारी क्लासेस करवाई थी लगभग पचास बावन के करीब, ठीक है। तो इसमें भी जो मैथमेटिक्स का पोर्शन है उसको पूरा कोशिश होगी कि जनवरी के लास्ट तक कंप्लीट करवाया जाए, ठीक। तो आज की हमारी वीडियो है संख्या पद्धति के ऊपर। संख्याएं क्या होती हैं, संख्याओं के बारे में जो नॉर्मल क्वेश्चंस बनते हैं संख्या पद्धति में, ये पहली वीडियो है। इसमें अभी 2-3 वीडियो और होंगी, तब जाके आपका जो, अ, संख्या पद्धति है वो कंप्लीट हो पाएगा। इसमें बहुत सारे तरीके के अलग-अलग क्वेश्चंस भी आएंगे। आज तो ये डायरेक्ट संख्याओं के बारे में जानेंगे कि इस पर क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं और संख्याएं क्या होती हैं इनके बारे में, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली वीडियो है मैथमेटिक्स की। आप लोग अपना बताइएगा कि कैसी आज की वीडियो रही है, रिस्पॉन्स जरूर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो संख्याएं देखते हैं। सबसे पहले है प्राकृत या प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं। तो नेचुरल नंबर जो होते हैं वो होते हैं एक से लेकर, मतलब एक से स्टार्ट होते हैं। जो जीरो इस पर छोड़ दीजिए, जीरो नहीं होता, 1 2 3 यहाँ पे लिखा है डॉट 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 इनफाइनाइट तक, ठीक है। अनंत तक की जो संख्याएं होती हैं वो सभी क्या होती है, प्राकृतिक संख्याएं होती हैं या प्राकृतिक संख्याएं होती हैं, ठीक है। फिर आया हमारे पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं। पूर्ण संख्या मतलब होल नंबर्स। होल नंबर्स में आपका जीरो भी ऐड हो जाता है, मतलब प्राकृतिक संख्याएं एक से स्टार्ट होती हैं और पूर्ण संख्या जो है वो जीरो से अनंत तक होती है, मतलब 0 1 2 3 इनफाइनाइट तक, ठीक है। तो ये इन दोनों चीज़ों में आपको उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। ये पहली वीडियो है इसलिए यहाँ पर एक संख्या कंफर्म कर दी, क्योंकि पहले आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, फिर आगे की चीज़ें आपको करवाई जाएंगी, ठीक है, नंबर सिस्टम में। फिर है सम संख्याएं। सम संख्याएं क्या होती है? सम संख्याएं होती है इवन नंबर, ठीक है। वे सभी प्राकृत संख्याएं जो दो से पूर्णतया विभाजित हो जाती हैं सम संख्याएं कहलाती हैं। पहचान होती है अगर इकाई का अंक 0 2 4 6 8 हो तो वो क्या होगी, सम संख्याएं होंगी, मतलब दो से जो भी कट जाए पूरा पूरा, ठीक है। जैसे 10 है तो ये 2 से भाग करेंगे तो 5 बार में डिवाइड हो जाएगा। 22 है, 64 है, 86, 98 है, ठीक है। तो ये हो गई सम संख्याएं। इसके बाद अगला है विषम संख्या, ऑड नंबर्स क्या होते हैं। वे सभी प्राकृतिक या प्राकृत संख्याएं जो दो से पूर्णतया विभाजित नहीं होती हैं विषम संख्याएं कहलाती हैं। जैसे 1 3 5 7 9, या फिर जो भी ऐसी संख्याएं 9 11 13 जो दो से विभाजित ना हो, वो सारी संख्याएं क्या होती हैं, वो होती हैं विषम संख्याएं, ठीक है। विषम जैसे देखिए 871, इसमें इकाई का अंक 1 है, इसमें देखिए 3 है, इसमें 5 है, तो ये सब क्या हो गई, विषम संख्याएं हो गई, ठीक।
अब भाज्य संख्या कंपोजिट नंबर, ये क्या होते हैं, जो संख्या स्वयं तथा एक के अतिरिक्त, मतलब या तो स्वयं से कटेंगी या फिर एक के अतिरिक्त अन्य किसी संख्या से विभाजित हो जाती हैं, उन्हें भाज्य संख्या कहते हैं। जैसे देखिए चार है, ये एक से एक से करेंगे तो एक चक्कू चार हो जाएगा, दो से करेंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, फिर चार एकम चार भी हो जाएगा। मतलब ये भाज्य संख्या है, मतलब किसी अन्य संख्या से भी ये कट रही है, मतलब स्वयं और एक के सिवा, स्वयं मतलब चार से तो कटेगी और एक से भी कटेगी, एक चक्कू चार, ठीक है। ये दो तो हमेशा काट, इससे तो हमेशा ही कटेगा कोई भी संख्या होगी। लेकिन ये देखो दो से भी कट रही है, दो दूना चार, तो इसका मतलब ये भाज्य संख्या है। तो ऐसी संख्या जो एक और जो स्वयं से, मतलब स्वयं की संख्या, संख्या का जो मान है उससे या फिर एक के अलावा किसी अन्य संख्या से भी कट जाए, वो भाज्य संख्याएं होती हैं। नेक्स्ट है अभाज्य संख्या, प्राइम नंबर्स। वे सभी प्राकृत संख्याएं जो केवल एक से या स्वयं से ही विभाजित होती है अभाज्य संख्या कहलाती है। जैसे दो है, दो क्या है, दो भी एक अभाज्य संख्या है, इसको भाज्य मत समझिएगा, ठीक है। दो एक अभाज्य संख्या है, ठीक है, क्योंकि ये या तो स्वयं से कटती है दो से या फिर एक से कटती है। तीन भी, तीन के साथ भी ऐसा है कि या तो ये एक से कटेगी या तीन से ही कटेगी। एक तीन पाँच सात तेरह, ऐसे बहुत सी संख्याएं हैं, ठीक है। तो ये नियम है। फिर इसमें लिखा है नोट में है, एक अक्सर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, एक क्या है, सम संख्या है, विषम संख्या, सॉरी भाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है या नहीं, कुछ भी नहीं, ठीक है। तो एक ना तो भाज्य संख्या है और ना ही अभाज्य संख्या, और दो जो है वो एकमात्र सम अभाज्य संख्या है, ठीक। नेक्स्ट है सह अभाज्य संख्या, को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, दो प्राकृतिक संख्याएं सह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं यदि उनका मासापा मतलब एच सी एफ एक हो, अर्थात उनका एक के अलावा कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, ठीक है। जैसे दो है और तीन है, तीन है और पाँच है, मतलब ना तो इसका कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड है ना इसका कोई उभयनिष्ठ, मतलब दो, जैसे ये तेरह और पंद्रह है, इनका भी आपस में उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। मतलब पंद्रह को पाँच और तीन गुणनखंड कर सकते हो, लेकिन तेरह का तेरह ही हो सकता है, तेरह और एक हो सकता है, इसका तीन पाँच एक और पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो ना जो इनमें आ रहे हैं इसमें से कोई भी इसमें नहीं आ रहा है, ठीक, कोई भी एक के सिवा कोई भी क्या है उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। नेक्स्ट है परिमेय संख्या है, रेशनल नंबर्स। इसमें है p upon Q के रूप में लिखी जा सकने वाली सभी संख्याएं परिमेय संख्याएं कहलाती हैं, जहां p और q दोनों पूर्णांकों तथा q का मान जीरो ना हो, ठीक है, जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब p upon q, जैसे यहाँ पे लिखा बाईस बटा सात माइनस तीन बटा पाँच, तीन तीन पाँच सात, ये सब क्या है, ये सारी क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक, ठीक है। अगर कोई संख्या ऐसे लिखी पाँच बटा जीरो तो ये संख्या परिमेय नहीं होगी, ठीक है, तो वो क्या होगी, परिमेय नहीं होगी, परिमेय नहीं होगी। इसमें साफ साफ लिखा है p upon Q, मतलब हर में जो है वो जीरो ना हो, ठीक है। तो ऐसी संख्या क्या होगी, परिमेय संख्या नहीं होगी, ठीक है। और इसके अलावा जितनी भी p upon Q के रूप में लिखी जा सकती हैं और q का मान जीरो नहीं हो, जिसका मान जीरो नहीं है, वो सारी क्या है, परिमेय संख्या हो गई।
फिर है इसमें क्या, सभी प्राकृत संख्याएं परिमेय संख्याएं होती हैं, सभी जितनी प्राकृतिक संख्या है वो सभी परिमेय संख्याएं में आती हैं। जीरो भी एक परिमेय संख्या, मतलब जीरो जो है परिमेय संख्या है, ठीक। ये क्वेश्चन भी बंद अक्सर पूछ दिया जाता है। जीरो क्या है, जीरो एक परिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या इरेशनल नंबर, जिन संख्याओं को पी अपान क्यू के रूप में ना लिखा जा सके उन्हें अपरिमेय संख्याएं कहा जाता है। जैसे जो जो चीजें यहाँ पे आप लोग रूट में देख रहे हैं, ठीक है, रूट में ये क्या है, अपरिमेय संख्याएं हैं। जैसे पाई है, पाई क्या होता है, ये चीज बहुत ध्यान रखिएगा, पाई है, पाई क्या होती है, अपरिमेय संख्या, लेकिन पाई का जो मान होता है आप सभी को पता है, पाई का मान होता है बाईस बटा सात, ठीक है, पाई बराबर बाईस बटा सात रखा जाता है, ठीक। लेकिन बाईस बटा सात क्या है, परिमेय संख्या होती है, ठीक है। इसको पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हो, जीरो भी नहीं है हर में, ठीक है। तो बाईस बटा सात परिमेय संख्या है और पाई क्या है, अपरिमेय संख्या, ठीक। अब वास्तविक संख्या है, रियल नंबर्स क्या होते हैं, वे सभी परिमेय तथा अपरिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। सभी परिमेय तथा अपरिमेय संख्या जो है वो वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। उदाहरण के रूप में जीरो, चार, सात, फिर एक बटा दो, तीन बटे आठ, चार बटा छः, पाई, रूट में जो भी है, माइनस में जो भी है, वो सब क्या है, रियल नंबर्स हैं। फिर अब पूर्णांक क्या होते हैं, एक होता है धन पूर्णांक, शून्य धन, सॉरी पूर्णांक क्या होता है, धन पूर्णांक, शून्य और ऋण पूर्णांक के समूह को एक साथ पूर्णांक कहा जाता है, ठीक है। जैसे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, जीरो, एक, दो, तीन, मतलब माइनस में इधर इनफाइनाइट तक चले जाइए और फिर जीरो को भी ऐड कर लीजिए, फिर एक दो तीन इधर भी इनफाइनाइट तक चले जाइए, तो ये सारे क्या हो गए, पूर्णांक हो गए। जो माइनस में है वो ऋण पूर्णांक है, ऋणा, ऋण पूर्णांक है, मतलब माइनस के पूर्णांक है, और इंटीजर्स हैं, माइनस इंटीजर है, ठीक है, और प्लस वाले प्लस इंटीजर्स हैं, ठीक है। तो ये हो गए आपके संख्या से संबंधित क्वेश्चंस, इसमें जो भी बन सकते हैं। ये एक मतलब एक स्टार्ट की गई थी, मतलब मैथ्स स्टार्ट करनी थी, तो यहाँ पे मैथ जो संख्या पद्धति का पहला मतलब बेसिक है उसके लिए यहाँ पे संख्याएं आपको बता दी गई, ठीक है। अब इसके बाद जो नंबर सिस्टम में जो भी चीज़ें आगे हो सकती हैं, जो भी आपकी KVS PRT के हिसाब सिलेबस के अकॉर्डिंग हो सकती है, ठीक है, उनको करवा दिया जाएगा। और आप लोग थोड़ा सा सहयोग करिएगा और जैसा भी आपको लगेगा, अगर कोई सजेशन देना हो तो आप लोग सजेशन भी दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।